तो दोस्तो आज मित्र रशिया की तरफ से भारत के लिए एक बहुत ही बड़ी और एहम खबा निकल के सामने आई है जो की भारत की वायू सेना से जुड़ी हुई है दरसल आप सब जानते हो कि इस समय भारतिय वायू सेना नए फाइटर जेट को लेने के बारे में बिचार कर रही है साथ में अपने पुराने फाइटर जेट को रिपेर और मेंटेन करने का जो काम है वो भी भारतिय वायू सेना की तरफ से किया जा रहा है और हमारी भारतिय वायू सेना में सबसे जादा संख्या के अंतरगत रशिया के SU-30MKI फाइटर जेट है जो की भारतिय वायू में रखकर भारत के वेक्यानिक स्वधिसी तोर पर सुखोई 30 MPI को अपग्रेट करके सोपर सुखोई में बदल रहे हैं जिसके अंदर इस फाइटर जेट के सारे पार्ट जैसे एलेक्टोनिक, रडार, सेंसर, कॉक्पेट और यहां तक की इंजन तक को चेंज किया जा रहा है परंतो आप सभी जानते हूँ कि भारत अभी इस समय इंजन को नहीं बना सकता है और भारत की इसी समस्या का समधान करते हुए भारत के मित्र रश्या की तरप से भारत को अपने एडवांस एल-41 F1 इंजन का ओफर किया गया है अब दोस्तों आप सभी को बता दूँ कि अभ से पहले सुखोई 30M के आई कि इंजन चेंज किये जाएंगे और इसमें मित्र रश्या भारत की मदद करेगा और भारत के लिए अपना एडवांस एल-41 जो इंजन है जिसका जो थ्रश्ट है वो 130 किलोन्यूटन का है वो भारत के लिए देगा ताकि भारत का सुखोई 30M के पूरी तरीका से एक 4.5 मीं पीडी का सुखोई फाइटर जेट बन पाए जिसमें रश्या अपनी जो मदद है वो भारत के लिए प्रदान कर रहा है बैसे इसके जो अनपार्ट सें वो भारत के व्यग्यानेक और प्राविट सेक्टर की कंपनिया स्वधेसी तोर पर चेंज कर रहे हैं ताकि सुखोई 30M के आई को एडवांस से एडवांस उप करण और लीथल से लीथल हत्यार से लेस किया जा सके और भारती अवायू सेना सुखोई प्रोग्राम के तहट कम से कम सो की संख्या में सुखोई 30M के आई को 4.5 मीं पेड़ी के सुखोई में तबदील कर करेगी फिलाल में मैं तरशिया की तरब सीखेगा इस मदद की उपर आप सभी के क्या राय है और भारत को कितने सुखोई बनाने चाहिए कमेंट बोक्स आफिर आवज दीजेगा वीडियो देखने के लिए धनबाद जैहेंद वन्दे मात्राम